सभी को कुसुम का नमस्ते। आज हम लोग बनाएंगे pizza sauce, जो कि बहुत ही आसानी से बन जाएगा। क्योंकि क्या होता है ना, कभी-कभी हम मार्केट से pizza sauce लाने भूल जाते हैं, या तो हमें खाना होता है पिज़्ज़ा पर मार्केट से हम जा नहीं सकते हैं, ला नहीं सकते हैं, तो इसीलिए हम चलिए अभी जस्ट तुरंत बनाएंगे pizza sauce, वो भी सिर्फ एक मिनट में। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी ली है, उसमें मैं डालूँगी करीब आधा कटोरी टमाटर sauce. टमाटर sauce आप जो भी ब्रांड का यूज़ करना चाहती हैं कर सकती हैं, आपके पास जो भी अवेलेबल है आप वो यूज़ कीजिए। तो यहाँ पे मैंने आधा कटोरी टमाटर sauce डाल दिया है और इस पे मैं करीब डालूँगी एक चम्मच मिक्स हर्ब्स, जो कि पिज़्ज़ा का मिक्स हर्ब्स है ये। ये मैं करीब एक चम्मच डाल रही हूँ और एक चम्मच डाल रही हूँ मैं चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स मैंने ये घर पे बनाया है, इसका लिंक मैंने आई बटन में डाल दिया, आप चेक कर लो। और ये मैंने चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ली थी, उसे अच्छी तरह से कूट लिया है मैंने। और ये मैं नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए, क्योंकि नमक sauce में भी रहता है। और ये मैं डाल रही हूँ शेजवान चटनी। तो शेजवान चटनी अगर आपके पास नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है डालना। तो इन सारी चीज़ों को डाल के हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे मिक्स करने के बाद ये हमारा रेडी हो गया pizza sauce. देख सकते हैं आप कितना अच्छा कलर भी आ गया और कितना अच्छा लग रहा है ना। तो ये हमारा pizza sauce रेडी हो गया है। अब आप इसे पिज़्ज़ा में लगाइए और इन्जॉय कीजिए। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो pizza sauce की, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर से ज़रूर दबाएं कि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन।